Hello everyone, कैसे हैं आप सभी, I hope all of you are good and healthy, अब तक हमने 6 chapter कवर कर लिये हैं MPC 004 की, इस वीडियो में हम कवर करेंगे lesson 7, interpersonal attraction, चो शलिए शुरू करते हैं, this is Ankur Shriptan, welcome on our YouTube channel, conceptual study point, let's start the video, first of all हमें ये समझना होगा, interpersonal attraction क्या होती है, लेकिन इस से पहले मैं आप से question पोचूँगा, कभी आपने सोचा है कि आप एक दूसरे से relationship कैसे build करती हैं, या आप क्या कारण है कि आप उनकी तरफ attract हो जाते हैं, किसी की भी तरफ, कि आप कोई product हो सकता है, या कोई human हो सकता है, या person हो सकता है, तो आप आज इस वीडियो में हम ये study करेंगे कि कैसे हम किसी की तरफ attract हो जाते है, उस person के regarding, feelings कैसी है, thought कैसे है, emotions कैसे है, हमारा overall behavior कैसा है, ये interpersonal attractions के definition है, कैसे है, positive feelings, positive, negative नहीं positive, क्योंकि यहाँ पर हम attraction की बात करें है, ठीक है, attitude, behavior, that draw individual towards one another, हमें एक दुसरी की तरफ खीचते हैं, या हम कह सकते हैं, हमें एक दुसरी की तरफ attract होती है, तो यहाँ पर number of reasons है, similarities हो सकती है, proximity हो सकता है, या फिर physical attractiveness, सबसे famous attractiveness, आपने ये note किया होगा, जो boys है, looking at girls and staring continuously, जो why, ऐसा क्या reason है, it may be possible कि उनकी physical attractiveness को देखकर है, जो क्या करें, उनको stare करें, खूर रहे हो, सो हो सकता है, वो किसी गाड़ी को देखकर, जरूरी नहीं है, girls, हो सकता है, किसी गाड़ी को देख, या फिर मैं common example लेता हूँ, देखिए, सबसे पहले ना कुछ factors है, मैं आपको बता देता हूँ, heading क्या है, ये some factors and examples of interpersonal attractiveness, जो हमें बताएंगी कि ये factor है, जिनकी वज़े से हम ये जो personality show करते हैं, interpersonal attractions हम show करते हैं, ठीक है, जैसे कि सबसे पहला है हमारे पास physical attractiveness, physical attractiveness क्या होगा, कि हम किसी के physique को देख कर उसकी तरफ attract हो रहे है, it may be possible, it may be possible that, कि मान लीजे कोई सामने वाला अच्छे जिसके जो body है, हम ये कह सकते हैं, हम ये कह सकते हैं, उसकी जो personality, overall personality हम किस वे में कह रहे हैं, सिरफ उसने जो अच्छी dress की हुई है, hairstyle अच्छा है, beard अच्छी है, या फिर उसकी body शोड़ी अच्छी है, biceps, six abs, ये सभी उसके अच्छी हैं, अच्छी height है, तो इन सभी को मिला कर physical attractiveness कि हम उन्हें देखते हैं, और हम उनकी तरफ attract होने लग जाते हैं, हम सोचते हैं, शायद ये मेरा friend होगा, तो मेरी personality पर affect पड़ेगा, या म friendship करते हैं, तो आप क्या देखते हैं, कि इसका स्वभाव है ना, मेरे जैसा है, इसके जो traits से मुझसे मिलते हैं, हमारे दोनों के interest काफी same same है, यहां में जो same same बाते करते हैं, तो thinking process same है, तो similarities देखते हैं, हम people tend to be attracted to those who share similar interest, values, beliefs and attitude, जहां पर आपको same same देखने को मिलता है, कि हां यह तो बिलकुल मेरे जैसा ही है, शायद हम दोनों अच्छे दोस्त बन सकते हैं, है ना, तो शायद यह मेरा एक अच्छा partner बन सकता है, it may be possible, तो similarity कैसे interpersonal attraction में योगदान देदी है, contribute करती है, next रादा है मारे पास proximity, proximity third point, proximity में सबसे best example है आपके नई बस, माल लीजे आप के पडोस में कोई नया, जो नई family आई है, हो सकता है, उसको आप जानते तक नहीं हो, लेकिन after some time क्या होता है, हम उनसे बात करते हैं, हम उनके घर भी जाते हैं, कई बार हम खाना भी आ, जो कभी उनके घर या कभी हमारे घर ऐसे खाते हैं, हम साथ में खेलते हैं, एकी bedroom में हम कई बार सो भी जाते हैं, तो ये क्या होता है, proximity, हम में क्या हो रहा है, जो distance है, वो कम distance होने की वज़े से हम ये कह सकते हैं, कि निकटता की वज़े से, क्या होता है हमारे अंदर है, जो attraction के भाव पैदा होते हैं, हम उन्हें पसंद गरने लग जाते हैं, हमारे attitude, हमारी thinking, उनको जो लेकर जो change होने लग जाती है, धीरे धीरे, ठीक है, तो proximity कैसे interpersonal, जो interpersonal attraction में contribute करती है, देखा, next आता है हमारे पास fourth complimentary, अब ये complimentary क्या होता है, माल लीजिए, आपकी body अच्छी है, या आपकी body अच्छी नहीं है, क्योंकि ज़्यादा तर ऐसे ही consider करते हैं, कि कि किसी पे, biceps, chest, everything is set, है न, सब कुछ अच्छा-च्छा, मतलब देखने में क्या लगता है, effective लगता है, कि हाँ यार, काफी effective body है, हमें उनको देखकर ये लगता है, काश मेरी भी ऐसी body होती, तो माप पर क्या होता है, हम कई बार अपने जो partner, समनारे जो friends है, जो इस तरह चूज क कि मेरे friend लंबे-लंबे होने चाहिए, आप introvert हो सकता है, आपके friend आप ये सोचे कि extrovert, ताकि हाम है, जो एक दुसरे की कमियों को पूरा करते रहे, तो complimentary इस तरह जो interpersonal attraction में contribute करती है, fifth point आता है, हमारे पास reciprocity, reciprocity means cost and benefit वही, है न, यहाँ पर क्या होता है, कि मान लीजे, आप क मेरे दीर, ऐसा नहीं है कि एकदमी हो जाएगा, if one person express romantic interest in another and that interest is reciprocated a romantic relationship may be developed, तो reciprocity इस तरह जो cause and benefit भी है, जो cost and benefit भी कि मान लीजे, हम यह सोचते हैं कि हम यहाँ पर इतना time invest कर दें, चाहिए, यह मेरे लिए beneficial हो, तो तो भी हमें जो किसी की तरफ interest, जो attract हो जाते हैं, जब ह next point आता है हमारे पास familiarity, familiarity का means क्या होगा यहाँ पर, हम मान लीजे, आपको कोई एक product पसंद नहीं है, हम product से लेकर चलेंगे, या फिर आपको कोई आपके classmate है, जो कि काफे intelligent और आपको पसंद नहीं है, लेकिन दीरे दीरे आपने कई movies में ऐसा देखा होगा, कि जो दो opposite party है, वो बार-बार एक दूसरे से familiar होते हैं, actor and actress, लेकिन इतने familiar हो जाते हैं, बार-बार multiple exposure से वो क्या होता है, वो एक दूसरे को पसंद करने लग जाते हैं, और आखिर में उनका batch up हो जाता है, तो वो वहाँ पर कौन सा आप कह सकते हैं, familiarity जो factor है, वो interpersonal attraction में contribute कर रहा है, जो कि एक best example है, आपको advertisement आपने देखी होगी, YouTube पर, mobile phone में, TVs पर, तो आप क्या करते हैं, आप flexes पर जो, cities में जो flex लगे होते हैं, बड़े-बड़े boarding और pamphlets, उसमें क्या होता है, उसमें एक ही product को बार-बार-बार show होता है, और हम कई बार है जो देखने पर, advertisement देखने पर क्या हमारा attitude, change हो जाता है, मुझे product को पसंद करने लग जाते हैं, या फिर कभी हमें जरूरत पड़े, कि मान लिजे, हापिक की बात करें, तो आप तुरंत ये कहेंगे, कि हाँ, हमारी toilet ना गंदी रहते हैं, तो शायद हमें हापिक यूज़ करना चाहिए, तो वहाँ पर क्या और उस हापिक के प्रतिय आपके जो thinking, वो change हो रही है, तो familiarity काफी important factor है, सेवन थाता है, shared experience, आप में से काफी हों के ऐसे friend होंगे, कि जिनके साथ आप अपनी सारी की सारी बाते share करते हैं, या फिर, मान लिजे, आपको किसी college में एक project दे दिया जाता है, और project में आपके दो तीन friend ऐसे शामिल है, जिनसे आपने कभी बात की नहीं, मतलब classmate है friends नहीं, तो classmate हैं, तो धीरे-धीरे आप क्या करते हैं, projects के regarding information share करते हैं, धीरे-धीर अपनी family से, तो आप क्या कर रहे हैं, वहापर experience को share कर रहे हैं, accomplishment के लिए, चीक है, यह हो सकता है, अपनी accomplishment को भी share करे करेंगे, उनको भी share करेंगे, नहीं, हमारे तीनों का ही credit है, एक का नहीं है, हमने तीनों ने मिलकर काम किया है, तब यह project complete हो है, इस तरह की चीज़े हैं, जो क्या करते हैं, interpersonal attractions को मजबूत बना देती हैं, तो shared experience इस तरह जो contribute करते हैं, interpersonal attraction में, 8th point आता है chemistry का, अब यह point आप आपने काफी movies, series और web series में देखा होगा, कि उसकी मेरे साथ chemistry है, या फिर आपने practical life में भी कई बार यह term use की होगी है, हमारी chemistry तो सबसे अलगी है, हमारी combination हमारा सबसे अलग है, तो आप हमें यह, आप बताएंगे कि chemistry का meaning क्या है यहाँ पर है, तो इसे क्या पता चलेगा, कि कुछ examples समझाएंगे आप मुझे, ठीक है, अब तक मैं आपको समझा रहा था, लेकिन अब आप मुझे समझाएंगे, हर वीडियो में मैं एक छोटा सा topic छोड़ूँगा, ताकि यह मुझे पता चले कि कौन-कौन videos complete देख रहा है, मुझे पता है, ज्यादा students नहीं देखते ह Next आता है हमारे पास personality traits, personality traits क्या होता है कि हो सकता है हमारे अंदर ही कुछ ऐसे traits, already मान लिजे सबसे जो best example वो क्या helping nature, लोग यह देखते हैं यह तो काफी मदद करता है, यह तो यहाँ भी help कर रहा है, लोगों की मां भी help कर रहा है, तो ऐसा nature देख कर किसको कोई पसंद नहीं करें कि हां मैं उसकी भी help कर रहा हूं, मैंने उसकी भी assignments में help की, मैं environment को बचा रहा हूं, या मैं environment को बचाने में अपना contribute कर रहा हूं, मैं गरीब बच्चों को दान दे रहा हूं, इस तरह की चीज़े की helping nature, तो दीरे दीरे वहाँ पर क्या होता है, वो actress या वो actor या फिर आ आप सेक्योर फिल करें, इसका मतलब यह नहीं है कि security का मिन से तो आपके साथ जो गन्मन रहेंगे, ऐसा कुछ नहीं है, security means यहां पर emotional sport हो सकता है, तो क्या लगे आपको कि हां मैं इसके साथ जो अपनी बाते अच्छे तरह शेयर कर सकता हूं, यह मुझे na without judgment सुनता है, या unconditional positive regards है वाँ पर, यह हम कह सकते हैं कि मुझे na safe safe मैसूस होता है, ठीक है, सब कुछ बिल्कुल मज़ा आता है, ऐसा लगता है ना कि तुमारे साथ रह करतो हो ना, बस मुझे दुनिया की चिंता ही खतम हो जाते, it means वाँ पर आप secure feel कर रहे हैं, तो sense of security से भी आप क्या करते है कि आप जो interpersonal attraction, sense of security है, जो इसमें contribute करता है, so ये थे कुछ factors, interpersonal attractions, I hope आपको cover हो गए होगे, ये आपको समझ आ गए होगे, फिर भी कोई doubt रह जाता है, तो आप हमें comment कर सकते हैं, next जो आता है आपको exam में important question है, वो है header balance theory, Fritz header ने ये theory दी थी, मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, Fritz header ने ये balance theory दी थी, क्यों balance theories का नाम रखा गया, इसका example लेंगे हम एक आपके celebrity ideal role, जो भी आपके model है उनसे, ठीक है, इस theory का जो main purpose क्या है, कि आप जब भी आपकी life में क्या होता है, एक person जो self होता है, एक other person और एक third person, आप third person कह सकते हैं, आप फिर कोई object कह सक है, इस theory में जो X है, वो object है, topic है, issue है, कुछ भी आप consider कर सकते हैं इसको, ठीक है, ये third person क्या कहते हैं, जब भी हमारी life में cognitive dissonance होता है, या हम ये कह सकते हैं, हमारा attitude, हमारे behavior से, हमारे action से अलग हो, तब हमें cognitive dissonance, हम ये कह सकते हैं, conflicts मैसूस होते हैं, कि कुछ नो कुछ त को header balance theory कहते हैं, कि हमें life में क्या चाहिए, balance चाहिए, कैसे चाहिए, वो हम कोशिश करेंगे, हम कोशिश करते हैं, कि हम psychological balance को create कर पाएं, ठीक है, तो header balance theory is a psychological concept that explore dynamics of interpersonal relationships and cognitive processes, individual maintain sense of balance and consistency in social interactions, जब भी हम society में interact करते हैं, या relationship बनाते हैं, तो वहाँ पर cognitive process के दुरान क्या होता है, imbalance या फिर कई बार हमें cognitive dissonance महसूस होता है, क्या हम कह सकते हैं, conflicts महसूस होते हैं, उन conflicts को balance करने के, यह theory explain करेंगे, हम कैसे उन चीजों को balance करते हैं, social interactions को कैसे balance करते हैं, ठीक है, तो इसको समझने का एक यूपाए है, कि हम एक example लें और फिर आप को समझाए, यहाँ पर मैं पहले बता देता हूं, तीन terms आपको सुनने को मिलेंगी, P जिसको हम person कहेंगे, O other person, और A unit X, ठीक है, example कैसे लेंगे, मान लीजिए, आप किसे पसंद करते हैं, यह बताए पहले तो आप, चलिए celebrity endorsement का यह example लेते हैं, या फिर आपके friend का example लेते ह यहाँ पर O हो जाता है आपका friend, ठीक है, और जब यह friend और एक यहाँ पर हो जाती है हमारे पास, book, यह काफी common example है, ठीक है, मान लीजिए, आप क्या करते हैं, आप book पढ़ना पसंद करते हैं, तो यहाँ पर क्या होगा, positive, ठीक है, और आपका friend भी book पढ़ना पसंद करता है तब ही तो आप friends है, क्योंकि आप में similarities है, इसलिए आपका उस व्यक्ति के प्रति, आपके friend के प्रति क्या हुआ, interpersonal attractions है, जो बढ़ गया, आप उसकी तरफ attract ज्यादा हुए, कि हाँ, हमारे दोनों में similarities है, हमें book पढ़ना पसंद है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, friendship करेंगे, statements, यहाँ पर क्या है, positive, इसका मतलब यह क्या है, positive relationship, तीनों तरफ है, तो यह balance है, यहाँ पर कोई cognitive dissonance, कोई conflict आपको देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन, यही पर मैं एक example और दूँ आपको, माल लीजिए, यह कोई celebrity है, जो कि क्या करती है, कोई shampoo है, जो endorse करती है, उसके advertisement आ क्या किया, shampoo यहाँ लिखना था मुझे, ठीक है, या फिर हाँठी का hair product, कोई भी आप use कर सकते हैं, तो यहाँ पर celebrity है, और यहाँ पर क्यों है, आप है, self, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, celebrity, यहाँ पर देखना condition, आप समझने की कोशिश करना, अगर आप celebrity को पसंद करते हैं, में भी, इफ यहाँ पर positive relationship है, आप celebrity को पसंद करते हैं, और celebrity ने क्या किया, shampoo की advertisement की इसको endorse किया, तो celebrity और shampoo के बीच में positive relationship है, तो अब यहाँ पर देखिए, दोनों के बीच में positive relationship है, अगर आपको यह shampoo बिलकुल पसंद नहीं है, मान लिजी, एक किस यह है, तो यहाँ पर क् cognitive dissonance आ गया, conflicts होगा, कि यह celebrity क्यों इसको endorse कर रही है, तो यहाँ पर क्या chance है, आप इस celebrity को क्या करेंगे, ना पसंद करना शुरू कर देंगे, ठीक है, possibilities, या फिर, या फिर, दूसरी possibility क्या है, आप क्या करेंगे, shampoo को भी पसंद करना शुरू कर देंगे, कि हाँ, मेरे जो ideal ह है, वो क्या करता है, यह shampoo यूज करता है, क्यो ना, मैं भी इसको यूज करूँ, है न, वो कहता है, TV पे, मेरे hair falls के लिए, या smooth and shining के लिए, आप ये shampoo यूज करें, तो अगर आप celebrity को पसंद करते हैं, तो it may be possible, आप shampoo को भी पसंद करें, जिसको आप कभी जानते तक नहीं थ तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, balance, है न, अगर यहाँ पर negative हो जाता है, तो यहाँ पर यह condition किसकी होगी, imbalance की, ठीक है, I hope आपको यहाँ पर cover और समझ में आ रहा होगा, मैं क्या कह रहा हूँ, एक और example लेते हैं, चलिए इसका, यह आपका friend है, यह आप है, यह आपका friend है, और यहाँ पर वही हमारी book, अब यह भी possible है कि आपको क्या हो, यह आप friend है, यह तो condition हमने पहले ही लगा दे, लेकिन आपके इस friend को book पढ़ना पसंद है, यहाँ पर positive relationship, और आपको book पढ़ना बिलकुल भी पसंद नहीं है, it may be possible, ऐसा जरूरी नहीं है कि दोनों को यह book पढ ठीक है, condition बदल जाएगे, examples बदल जाएगे, ठीक है, तो यहाँ पर हो सकता है कि आपको यह friend, sorry book पढ़ना आपको पसंद नहीं है आपके friend को, और आपको book पढ़ना काफी पसंद है, तो यहाँ पर हम cognitive, यहाँ पर क्या हो रहा है, भी हमें conflict हो रहा है, यहाँ हम कह सकते cognitive dissonance हम यहाँ पर feel करेंगे, तो इस conflict और cognitive dissonance को कम करने के लिए, खतम करने के लिए, हम क्या करेंगे, या तो हमें भी book पढ़ना पसंद आने लग जाएगा, या फिर, या फिर आपका friend book पढ़ना छोड़ सकता है, या फिर हो सकता है आप दोनों की friendship ना रहें, लंबे टमें समय तक, तो इट में भी possible, तो header balance यही कहती है, थियरी कि जो हमारी dynamic interpersonal relationship और cognitive process है, वो क्या करती है, balance का use करती है, sense of balance, और consistency, social interactions में, हम कहीं भी interact कर रहे हैं, वहां हमें balance ज़रूरी है, अगर हम conflicts महसूस करेंगे, तो हम क्या करेंगे, हमारे attitude को बदल सकते हैं, उस environment को बदल सकते है में भी possible, कि हम situation को ही बदल दे, है ना, तो header balance theory आपको समझ आ गई होगी, कि सारा खेल balance का है, तो यहाँ पर positive relationship है, negative relationship है, balance trides के बारे में बताया, यह आप अपने आप पढ़िएगा, कि example है यहाँ पर, वो आपको असानी से समझ आ जाएगा, अगर फिर भी ना समझ आए, त direction शुरू करते हैं, तो मुझसे पहले जैसे कि हमने बताया, reciprocity का concept हमने समझा, इसमें भी समझा, पिछली वीडियो में भी काफी बार कर चुके हैं, तो वहाँ पर हम क्या करते हैं, हमारे rewards को measure करते हैं, evaluate करते हैं, और हमारे cost को evaluate करते हैं, कि हमारे किसी relationship में, कितनी cost, कितना हम invest कर रहे हैं, और कितना हमें output मिल रहा है, हम यह कह सकते हैं कि हम क्या करेंगे, इपने benefits को ज्यादा importance देगे, this theory suggests that people are rational actors who aim to maximize their own self-interest and well-being in social interactions में, अपने खुद का self-interest या benefits वो ज्यादा देखते हैं, और as comparison to जो cost वो वहाँ पर invest करते हैं, तो यहाँ पर cost अलग-अलग हो सक हो सकता है, benefits में आपको emotional support मिल रहा हो, या financial support मिल रहा हो, ठीक है, हो सकता है, आप security feel कर रहे हो, इस तरह के benefits है, जो हो सकते हैं, और cost में आपके पास time हो सकता है, money हो सकता है, ओके, तो कुछ key points है, social exchange theory के, वो हम यहाँ पर discuss करते हैं, rewards कौन-कौन से हो सकते हैं, जैसा कि अभी मैंने बताया, जो positive outcome, जो बी एक particular relationship से हमें मिल रहा है, जिसकी हम expectation कर रहे है, कि इस relationship से मुझे ये मिल सकता है, तो вो होता है reward, जो भी एक person, क्या करता है, expect करता है, किसी एक particular relationship में, reward जो tangible हो सकते हैं, gifts हो सकते हैं, tangible जैसे कि, tangible में क्टिरियल resources, जैसे कि मैंने बतायing, gifts हो सक हम यह कह सकते हैं कि financial support हो सकता है यह काफी rewards है जो अब आप मुझे यह बता सकते हैं आपने कभी जो relationship build किया है वो किस बहाफ पे की है क्या आपने कभी rewards और cost के बहाफ पे काफी लोगों ने किया है तो cost की है time जादा लगा रहे हैं उस relationship में efforts हमारा emotional stress negative experience और outcomes जो भी हमारी लागत है उसको cost कहेंगे हिंदी में है ना so comparison level की बात करें तो comparison level क्या होगा यहां पर हम क्या करते हैं जब भी कोई relationship build करते हैं तो हमारे पास क्या होता है कुछ expectation होते है कि मैं इसके साथ relationship रखूंगा तो हो सकता है मुझे जो future में कुछ अच्छा outcome देखने को मिल जाए या मुझे जो future में assignment provide करा दे है मेरे exams की तयारी करवा देए तो हम क्या करते हैं वहाँ पर है जो compare करने के लिए एक expectation level होता है जो हमने expect किया है और जो हमें मिल रहा है वो comparison level है समझ रहे हैं each person has a personal comparison level which represents their expectations of what they should receive in relationship based on their past experience or cultural norms जैसा कि उन्होंने expect किया है कि हां मुझे इतना output चाहिए जैसे कि आप market में क्या करते हैं मान लीजिये आप क्या करेंगे आपने कोई अच्छी जो body building जो उसको जो क्या करया friend बना लिया आपने उसको क्या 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 जिसके अच्छी बोडी है दिखने में काफी handsome है और powerful person है उसको आपने friend बना लिया और आपने सोचा ही कम से कम क्या करेगा जब मेरे साथ किसी का जगडा हो जाएगा तो मेरी help करे तो expectation क्या थी आपकी कि वो आपकी help करेगा तो वो अगर आपके expectation पे खरा उतरता है that means वहां पर आप satisfy रहेंगे उसके साथ relationship में रहेंगे otherwise अगर वो आपकी help नहीं करता तो इसका मतलब आपकी expectation से वो नीचे ही है उसने help नहीं की तो ये comparison level है जो वो expectation है वो आपका comparison level है अगर वो उनक्यों meet करता है तो it means आपकी relationship रहेंगी otherwise comparison level से हमें ये पता चल जाएगा कि हमारी relationship रहेंगी या नहीं रहेंगी next जो आता है वो क्या है comparison level for alternatives हो सकता है उसी का कोई friend हो दिखने में थोड़ा सा कम सुडोल लग रहा हो या हम कह सकते हैं कि उसमें जो body shorty है उसकी थोड़ी सी कम है लेकिन आपको लगता है कि ये काफी active student है शायद ये मेरी help करेगा ये bodybuilder तो करने ही रहा शायद उसका friend है कि नहीं इसको छोड़ो इसके साथ friendship करेंगे तो ये comparison level for alternative से समझ रहे हैं outcome की क्या बात है जहां पर हम क्या करें हमारे reward में से cost को minus कर दे हमेरे के पास कितना output मिलता है वो हमारी outcome है बिल्कुल simple ठीक है ये थी हमारी social exchange theory header balance theory Fritz header ने दिए हमारे cognitive dissonance या हमारी life में balance के लिए हम इसको use करते हैं ठीक है और interpersonal attractions factor of interpersonal attractions I hope आपको content clear हो गया होगा topics clear होगे होगे लेकिन फिर भी अगर कोई doubt रह जाता है तो आप हमसे comment करके पूछ सकते हैं हम आपको जो answer जरूर करेंगे notes की बात करूँ तो notes आपको 9 rupees है जो per pdf पे करना होगा इसके लिए आप हमसे whatsapp पर और हमारी email id पर हमसे contact कर सकते हैं telegram channel youtube channel पर आप हमें subscribe कर सकते हैं for further updates and information so this video में इतना ही मिलती है next video में thanks for watching this video have a nice day